Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज के तारीख में सभी साइट इंजीनियर या civil engineer thumbrule को जानने में या उन्हें याद करने में प्रेफरेंस देते हैं और ऐसा करना भी चाहिए, क्योंकि हर बार साइट पर जाके प्रैक्टिकली कैलकुलेशन करना, प्रैक्टिकली मेजरमेंट करना ये हमें पॉसिबल नहीं होता है। कभी कभार हमें अप्रॉक्स क्वांटिटी देनी होती है, इसलिए हमें या साइट इंजीनियर को thumbrule मालूम होने चाहिए। तो एक civil engineer को, साइट इंजीनियर को thumbrule का मालूम होना ये कितना ज़रूरी है, ये हम आज के वीडियो में देखने वाले हैं। प्रोजेक्ट शुरू होने से पहले भी हमें क्वांटिटी निकालकर मटेरियल का ऑर्डर देना पड़ता है। तब एक साइट इंजीनियर thumbrule का सहारा लेकर या उसे thumbrule अगर मालूम होगा तो अप्रॉक्स क्वांटिटी वो आसानी से निकाल पाएंगे और मटेरियल का ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हो गई कुछ इंपॉर्टेंस ऑफ thumbrule की जानकारी। लेकिन आप सभी को ये बात भी हमेशा ध्यान में रखना है कि thumbrule हमें सिर्फ अप्रॉक्स वैल्यू देता है, मतलब हमारे पास जो thumbrule से जो क्वांटिटी आती है वो अप्रॉक्सीमेट वैल्यू होती है। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी जान गए हैं और वीडियो का थंबनेल देख के ही आप समझ गए हैं कि आज के वीडियो का टॉपिक है thumb rules for site engineers. तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं मेरा छोटा सा इंट्रो देना चाहूँगा। जी हाँ दोस्तों, मैं इंजीनियर गिरीश ठाकरे एक बार फिर स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है Royal Civil Engineer. तो दोस्तों जैसे कि मैंने वीडियो के शुरू में ही आपको बताया था कि thumb rule for only approximate value, लेकिन एक साइट इंजीनियर को thumbrule के माध्यम से बहुत सारे कैलकुलेशन करने होते हैं। वो कौन कौन से कैलकुलेशन है जो एक साइट इंजीनियर को thumbrule का सहारा लेकर करने होते हैं, वो अभी हम आगे देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये स्लाइड में आपको मालूम पड़ रहा होगा कि हम लोग कौन कौन से कैलकुलेशन देखते हैं। We use the thumb rule for every calculation, जैसे कि कंक्रीट कैलकुलेशन हो गया, मैन पावर एस्टिमेशन हो गया, मटेरियल एस्टिमेशन हो गया, फिर वेस्टेज का भी कैलकुलेशन निकालना पड़ता है। ये सब सारी चीज़ें हमें thumbrule के द्वारा हम लोग निकाल सकते हैं। इसके लिए साइट इंजीनियर को thumbrule याद रखना या उनकी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए आगे हम देखने वाले हैं thumb rule for steel quantity for slab, beam, column और फुटिंग। तो ये सब thumbrule जो है दोस्तों, आज के वीडियो में मैंने जितने भी thumbrule बताए हैं, हो सकता है आपको आपने ये पहले कहीं देखे भी होंगे, कुछ वीडियो में देखे भी होंगे, लेकिन मैं आपको यहाँ पर एग्जाम्पल देकर thumbrule एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो वीडियो पूरा देखिए, स्किप बिल्कुल भी मत करिए, क्योंकि thumbrule के माध्यम से आप क्वांटिटी और एस्टिमेशन में मास्टर बन सकते हैं। सिर्फ आपको thumbrule जानने होंगे। तो देखते हैं पहला thumbrule कौन सा है। पहला thumbrule है दोस्तों steel required in residential building. तो अगर आपको रेसिडेंशियल बिल्डिंग में, रेसिडेंशियल बिल्डिंग प्रोजेक्ट में कितना स्टील लगने वाला है, ये अगर thumb rules के द्वारा आपको निकालना है तो आपको ये thumbrule फॉलो करना पड़ेगा।
बस आपको एक स्क्वायर फीट में कितना केजी स्टील लगने वाला है ये thumbrule मालूम होना चाहिए, तो वही हम आगे देखने वाले हैं। तो दोस्तों रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स जो होती है उनमें स्टील का क्वांटिटी जो है वो four point five K G to four point seven five K G per square feet इतना कंज्यूम होता है। ये एक thumbrule है। यहाँ पर अगर मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँ तो मान लीजिए कि अगर एक हज़ार स्क्वायर फीट हज़ार स्क्वायर फीट का आपका रेसिडेंशियल बिल्डिंग का प्रोजेक्ट है, उसका एरिया है एक हज़ार स्क्वायर फीट, तो आपको स्टील की क्वांटिटी अगर निकालनी है तो वो आप ये thumbrule से निकाल सकते हैं। तो आपको मालूम पड़ेगा कि हज़ार स्क्वायर फीट का प्रोजेक्ट में आपको रेसिडेंशियल बिल्डिंग में कितना स्टील लगने वाला है, ये आपको अप्रॉक्स क्वांटिटी मिल जाएगी। ऐसे ही आगे देखते हैं कि कमर्शियल बिल्डिंग जो होते हैं, कमर्शियल प्रोजेक्ट्स होते हैं, उनका क्या thumbrule है। तो दोस्तों steel required for commercial projects या commercial buildings five to five point five K G, मतलब पाँच से साढ़े पाँच के जी स्टील लगता है पर स्क्वायर फीट। क्योंकि दोस्तों रेसिडेंशियल बिल्डिंग से कमर्शियल बिल्डिंग्स का स्ट्रक्चर अलग होता है, हेवी होता है, उसमें स्टील कंजम्पशन ज़्यादा होता है। इसके लिए ये thumbrule हमें ये बताता है कि अगर आपको रेसिडेंशियल बिल्डिंग में four point five to four point seven five K G अगर स्टील लगता है पर स्क्वायर फीट, तो कमर्शियल में आपको five to five point five K G steel लग सकता है कमर्शियल प्रोजेक्ट में। अब आगे देखते हैं दोस्तों percentage of steel in structural members. ये भी एक बहुत कॉमनली यूज़ किया जाने वाला thumbrule है दोस्तों, ये भी जानना आपको बहुत ज़रूरी है। ये छोटे छोटे thumb rules है लेकिन बाय हार्ट हो जाते हैं एक बार आप इसे प्रैक्टिस में लाएंगे तो। और ये जो thumbrule है दोस्तों परसेंटेज ऑफ स्टील का इन स्ट्रक्चरल मेंबर का, ये कॉमनली यूज़ किया जाता है कंस्ट्रक्शन लाइन में, क्योंकि इससे स्टील का क्वांटिटी निकालना आसान हो जाता है। तो देखते हैं दोस्तों क्या है ये स्टील परसेंटेज का thumbrule. तो दोस्तों अगर आपको स्लैब, बीम, फुटिंग्स, कॉलम इन सब में कितनी कितनी स्टील क्वांटिटी जाने वाली है ये सब अगर जानना है तो आपको ये thumbrule बहुत काम में आने वाला है। तो ये thumbrule दोस्तों मैं आपको एग्जांपल के साथ भी एक्सप्लेन करूंगा, तब तक आप ये देख लीजिए कि कौन कौन से स्ट्रक्चरल मेंबर्स में कितना परसेंटेज स्टील जा सकता है, ये हम thumbrule से जान सकते हैं। तो सबसे पहले है दोस्तों स्लैब। तो स्लैब में one percent of the total volume of concrete, ये बात ध्यान में रखिएगा दोस्तों कि कंक्रीट वॉल्यूम के टोटल कंक्रीट जो वॉल्यूम है उसके वन परसेंट स्लैब में स्टील यूज होता है। ये मैं आपको आगे एग्जांपल के तौर पे भी एक्सप्लेन करूंगा, तब तक आप देखते हैं कि बीम में, तो बीम में दोस्तों two percent of total volume of concrete, आगे कॉलम में two point five percent of the total volume of concrete, और फुटिंग्स में zero point eight percent of the total volume of concrete. तो ये रेशो, ये परसेंटेज अगर आपको याद हो गए तो आपको कंक्रीट वॉल्यूम से स्टील का क्वांटिटी निकालना एकदम इजी लगेगा। मैं आगे आपको एक्सप्लेन करता हूँ एग्जाम्पल के साथ। यहाँ पर एग्जाम्पल मैं देता हूँ एक स्लैब का। तो उसके लिए हमें क्या लगेगा, सबसे पहले लगेगा स्लैब का डायमेंशन। तो यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल में स्लैब का डायमेंशन मेंशन किया है कि six metre by five metre और उसकी थिकनेस जो है वो डेढ़ सौ एम एम मतलब पॉइंट वन फाइव मीटर। तो ये हुआ हमारा स्लैब का डायमेंशन। ये डायमेंशन क्यों लिया मैंने, क्योंकि मुझे कंक्रीट का वॉल्यूम निकालना है। तो अभी मुझे एक स्लैब का टोटल कंक्रीट वॉल्यूम मिल गया। तो यहाँ पर मैंने L B H formula use करके six metre into five metre into point one five, इसका मुझे कंक्रीट वॉल्यूम मिला four point five m cube या फोर पॉइंट फाइव क्यूबिक मीटर, आप कुछ भी बोल सकते हैं। तो ये ध्यान में रखिएगा कि फोर पॉइंट फाइव हमारा क्या आया, कंक्रीट वॉल्यूम आया। तो यहाँ पर मैं फिर से आपको एक रिमाइंडर के लिए स्टील के लिए कितना परसेंटेज था वो शो कर रहा हूँ। तो one percent of the total volume of concrete. तो स्लैब का हम क्वांटिटी निकाल रहे हैं, स्टील का क्वांटिटी, तो उसके लिए one percent of concrete volume. तो thumbrule क्या बताता है दोस्तों कि thumb rule to estimate steel quantity for above slab is volume of concrete multiply density of steel multiply percentage of steel member. फिर से एक बार देखिए दोस्तों, ये फार्मूला दोस्तों याद रखिएगा, ध्यान में रखिएगा, क्योंकि अगर आपको स्लैब में स्टील कितना लगने वाला है इसका अगर आपको क्वांटिटी लगना है, निकालना है, तो आपको मालूम होना चाहिए कंक्रीट का वॉल्यूम, उसके बाद स्टील का डेंसिटी और उसके बाद जो फार्मूला है one percent of steel of member. तो स्टील का कितना वेट निकलेगा, पर स्क्वायर फीट कितना स्टील लगने वाला है, ये हम जान सकते हैं ये फॉर्मूले से। अभी हम देखते हैं कि हमने जो जो कंक्रीट का वॉल्यूम निकाला था, फिर डेंसिटी हमको मल्टीपल करनी है, फिर percentage of steel member multiple करना है, तो वो रेशो क्या आता है। तो ये देखिए दोस्तों, फोर पॉइंट फाइव क्यूबिक मीटर जो हमारा कंक्रीट वॉल्यूम आया था, फिर स्टील की डेंसिटी लिखी थी जो कि है सेवन एट फाइव जीरो और multiple percentage of steel member वो था वन परसेंट, इसके लिए यहाँ पर आएगा जीरो पॉइंट जीरो वन, तो आपको आंसर मिलेगा थ्री फिफ्टी थ्री के जी। तो दोस्तों ये हो गया स्लैब से स्टील का क्वांटिटी कितना आता है वो निकालने का thumbrule. आगे हम लोग बहुत सारे और thumbrule जानने वाले हैं, इसके लिए आज के वीडियो से मुझे आपको thumbrule के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देने की मेरी ये आज की कोशिश है, इसीलिए आप वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। देखते हैं आगे कौन सा thumbrule हम लोग देखने वाले हैं।
अगला इंपॉर्टेंट thumbrule है दोस्तों thumb rules for shuttering work. ये भी एक अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट thumbrule है। बहुत सारे मेरे साइट इंजीनियर्स जो कि कॉन्ट्रैक्टर्स भी है, सिविल कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, उनके लिए भी ये thumbrule बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। तो सबसे पहले शटरिंग वर्क में हम लोग देखेंगे कि शटरिंग की कॉस्ट जो है वो हमें कैसे कैलकुलेशन करनी होती है। तो शटरिंग कॉस्ट के लिए thumbrule हमें क्या बताता है दोस्तों, शटरिंग कॉस्ट जो होती है दोस्तों वो पंद्रह से अठारह परसेंट होती है टोटल कंस्ट्रक्शन के। अब हम आगे देखने वाले हैं thumb rule for the estimate the shuttering material. तो शटरिंग मटेरियल का भी एक thumbrule है। तो दोस्तों शटरिंग मटेरियल कितना लगने वाला है प्रोजेक्ट पे, तो उसका अगर क्वांटिटी आपको निकालना है तो thumbrule हमें कहता है thumb rule for estimate the shuttering material required is six times the quantity of concrete. मतलब कंक्रीट की जो क्वांटिटी होती है उससे सिक्स टाइम्स शटरिंग का मटेरियल लगता है। तो दोस्तों ये तो हो गया कंक्रीट के क्वांटिटी से आपको शटरिंग कितनी लगने वाली है ये इसका thumbrule. लेकिन प्लिंथ बीम से भी आप प्लिंथ एरिया जो होता है उससे भी शटरिंग का क्वांटिटी एक अप्रोक्स निकाल सकते हैं, उसका भी thumbrule है। तो जैसे क्वांटिटी ऑफ कंक्रीट के सिक्स टाइम्स शटरिंग लगती है, वैसे ही अगर प्लिंथ एरिया से आपको निकालना है तो two point four times shuttering material लगता है प्लिंथ एरिया से। यहाँ पर आपको मैं कंक्रीट क्वांटिटी के हिसाब से एक thumbrule जो हमने देखा शुरू में उसका एक एग्जांपल देना चाहूँगा। सपोज करिए कि आपका कंक्रीट की क्वांटिटी है तीन एम क्यूब, तो आपको एरिया ऑफ शटरिंग, शटरिंग का कितना एरिया आपको लगने वाला है, कितना स्क्वायर मीटर शटरिंग आपको लगने वाला है, वो हम लोग निकाल सकते हैं। तो thumbrule हमें क्या बताता है, कंक्रीट क्वांटिटी के सिक्स टाइम। तो कंक्रीट क्वांटिटी हमने देखा यहाँ पे तीन एम क्यूब, तो तीन मल्टीप्लाई छः, सिक्स टाइम्स, तो आपको अठारह स्क्वायर मीटर शटरिंग लगेगी। यह है thumbrule. तो दोस्तों अभी हम लोग शटरिंग का thumbrule देख रहे हैं। तो तो शटरिंग प्लाई का क्वांटिटी कैसे निकालना है, उसका कैसे एस्टिमेट निकालते हैं, उसका thumbrule देखते हैं। तो आगे देखते हैं thumb rule for estimate shuttering ply quantity. तो यहाँ पर शटरिंग प्लाई का साइज मैंने मेंशन किया है। जनरली चौबीस सौ बाय बारह सौ का आता है, आठ बाय चार का जो शीट आता है उसका थिकनेस होता है बारह एम एम। अलग अलग कंपनियों में दो चार पाँच एम एम का थोड़ा सा वेरी होता है, लेकिन ये एक स्टैंडर्ड साइज है आठ बाय चार। मैं फीट में बात कर रहा हूँ, इस यहाँ पर आपको मीटर में दिखाया है two point four into one point two into twelve M M. तो दोस्तों अभी हम देखते हैं शटरिंग प्लाई का क्वांटिटी कैसे निकालते हैं। हमने अभी साइज तो ले लिया, तो thumbrule हमें ये बताता है the number of shuttering ply is equal to zero point two two times of shuttering. तो कैसे, वो मैं आपको एक एग्जांपल देकर समझाता हूँ। सपोज करिए कि आपका शटरिंग का एरिया है पाँच मीटर, तो आपको पाँच मीटर शटरिंग एरिया के लिए प्लाई कितने लग, लगने वाले हैं वो अगर निकालना है तो आपको क्या करना है, उसको मल्टीप्लाई करना है ज़ीरो पॉइंट टू टू से। ये thumbrule है दोस्तों। तो आपका आंसर क्या आएगा, one point one square metre. तो ये हो गया आपका प्लाई का क्वांटिटी। ऐसे ही दोस्तों शटरिंग प्लाई के साथ हम लोग शटरिंग बैटन जो होता है उसका भी क्वांटिटी निकाल सकते हैं।
बैटन का साइज़ क्या होता है, सेवेंटी फाइव बाय फोर्टी। तो बैटन क्वांटिटी अगर आपको निकालना है तो आपको पहले प्लाई की क्वांटिटी निकालनी पड़ेगी thumbrule से, फिर आपको बैटन का क्वांटिटी निकाल सकते हैं। तो बैटन का क्वांटिटी निकालने के लिए आपको नाइनटीन पॉइंट एटी टू को मल्टीपल करना होगा नंबर ऑफ शटरिंग प्लाई को, तब आपको बैटन का क्वांटिटी मिलेगा। बैटन का भी एक एग्जांपल देता हूं कि मान लीजिए अगर किसी साइड पर तीस प्लाई शीट्स लगने वाली हैं तो आपको बैटन का क्वांटिटी निकालना है, तो आपको क्या करना है कि thirty into one nine eight two, तो आपको जो आंसर आएगा five ninety four point six, मतलब five nine two five battens लगेंगी शटरिंग करने के लिए। तो शटरिंग प्लाई के साथ शटरिंग बैटन का भी हमने thumbrule देखा। अभी हम लोग देखने वाले हैं कि शटरिंग जो नेल्स होते हैं, शटरिंग करने के लिए जो नेल्स लगते हैं उस, उसका thumbrule क्या होता है। तो दोस्तों thumbrule बताता है कि approx seventy five grams of nails use in shuttering of the one square metre area, मतलब एक स्क्वायर मीटर एरिया में आपको सेवेंटी फाइव ग्राम्स नेल्स लगने हैं। अभी आगे देखते हैं दोस्तों कि thumb rule for shuttering oil. हालांकि मैंने सबसे पहला जो मेरा वीडियो आया था thumb rule for site engineer, जो कि आज तक सबसे ज़्यादा देखा गया हुआ आ, मेरा वीडियो है, मतलब जिसको सबसे ज़्यादा व्यूज़ मिले हैं, वो मेरा सबसे पहला वीडियो था दोस्तों। हालांकि उसमें मैंने अपना फेस भी नहीं दिखाया था, मैं जैसे कॉपी को जो मेरा नोट नोट्स बुक है उसको शूट करके मैंने वो वीडियो बनाया था। लेकिन वो वीडियो आप सभी को इतना पसंद आया तो वही उसी के रिलेटेड मैंने आज का ये वीडियो बनाना चाहा। तो आप सभी को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपने सभी ने वो मेरे पहले वीडियो को इतना प्यार दिया। ऐसे ही आगे प्यार देते रहिएगा, वीडियो पसंद आता रहेगा तो लाइक और शेयर करते रहिएगा। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हालांकि ये सब मैं लास्ट में बोलता हूँ, लेकिन अभी थोड़ा इमोशनल होकर आपको ये मैंने शेयर किया। हाँ तो दोस्तों फिर से पॉइंट पे आते हैं, वीडियो के अंदर आते हैं, वीडियो के टॉपिक के ऊपर आते हैं और आपको आगे एक्सप्लेन करता हूँ कि thumb rule for shuttering oil क्या होता है। तो आपको टोटल शटरिंग ऑयल कितना रिक्वायर्ड है वो अगर निकालना है तो शटरिंग ऑयल का क्वांटिटी निकालने के लिए आपको कितना शटरिंग ऑयल लगने वाला है वो निकालने के लिए सबसे पहले आपको शटरिंग का एरिया मालूम होना चाहिए, वो निकाल लेना है। फिर आपको उसको मल्टीपल करना है zero point zero six five से, या फिर आप ये भी कर सकते हैं कि एवरी पंद्रह स्क्वायर मीटर शटरिंग में आपको one litre shuttering oil use होगा, ये thumbrule बताता है। उसका एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ कि ऑयल कंजम्पशन का जो thumbrule है वो क्या बताता है हमें कि अगर आपका पंद्रह स्क्वायर मीटर का एरिया है, शटरिंग एरिया है, और उसको आप मल्टीपल करेंगे zero point zero six five से, तो आपका आंसर आएगा zero point nine seven five litre, मतलब तकरीबन एक लीटर के आसपास हो गया। तो thumbrule हमें यही कहता है कि पंद्रह स्क्वायर मीटर का अगर आपका शटरिंग एरिया है तो आपको वन लीटर शटरिंग ऑयल लगना है। तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हुए हम लोग अभी आगे देखने वाले हैं कि thumb rule for brick work. तो दोस्तों ब्रिक वर्क में कितना सीमेंट लगता है उसका हम लोग thumbrule देखने वाले हैं, thumb rule for cement quantity. तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक टेबल बनाया हुआ है जिसमें एक क्यूबिक मीटर, एक एम क्यूब ब्रिक वर्क में कितना सीमेंट लगता है वो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ, जो कि हमें thumbrule बताता है। इसमें मैंने cement quantity in M cube और सीमेंट बैग्स में भी सीमेंट की क्वांटिटी एक्सप्लेन की है। तो दोस्तों दो सौ तीस एम एम ब्रिक वर्क अगर हम लोग करते हैं, नौ इंच का जो बांधकाम हम बोलते हैं, अगर दो सौ तीस एम एम का हम लोग ब्रिक वर्क करते हैं तो zero point eight seven six cubic metre cement consume होता है। इसी इसी को अगर मैं बैग्स में कहना चाहूँ तो पच्चीस पॉइंट चार बैग सीमेंट यूज होगा दो सौ तीस एम एम ब्रिक वर्क में। और उसके नीचे मैंने एक्सप्लेन किया है कि एक सौ पंद्रह एम एम अगर ब्रिक वर्क करते हैं तो उसमें zero point two one eight cubic metre cement consume होगा, या फिर अगर बैग में बताना चाहूँ तो six point three two bags cement consume होगा। तो दोस्तों ये हुई ब्रिक वर्क की सीमेंट क्वांटिटी। अभी प्लास्टर के लिए सीमेंट क्वांटिटी कैसे निकालते हैं उसका thumbrule देखते हैं। तो दोस्तों आपको भी मालूम है टाइप्स ऑफ प्लास्टर बहुत है, तो उसमें मैंने ज़्यादा मिक्सअप ना करते हुए सिर्फ जो तीन इंपॉर्टेंट प्लास्टर्स टाइप्स है उन्हीं को मेंशन किया है। एक तो इंटरनल प्लास्टर, एक एक्सटर्नल प्लास्टर, एक रफ या डक्ट, रफ प्लास्टर जिसे बोलते हैं, और डक्ट में भी हम लोग क्या करते हैं, रफ प्लास्टर ही करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि इंटरनल प्लास्टर। तो इंटरनल वॉल्स को जो प्लास्टर होता है दोस्तों उसमें zero point zero nine bags per square metre use होती है। अगर केजी में बताना चाहूँगा तो साढ़े चार किलो सीमेंट यूज होता है पर स्क्वायर मीटर इंटरनल वॉल में, ये ध्यान में रखिएगा। वहीं अगर आप एक्सटर्नल वॉल प्लास्टर कर रहे हैं तो कितनी बैग यूज होंगी, zero point one seven five bags per square metre. अगर इसी को मुझे केजी में आपको बताना है तो eight point seven five K G per square metre cement use होगा, कहाँ पर, एक्सटर्नल वॉल प्लास्टर में। और लास्ट में जहाँ पर रफ प्लास्टर किया जाता है या डक्ट को प्लास्टर किया जाता है तो उसमें दोस्तों कितना सीमेंट जाता है, कितना सीमेंट बैग जाता है, वो मैं आपको एक thumbrule द्वारा बताता हूँ। तो तो दोस्तों रफ या फिर डक्ट प्लास्टर जो करते हैं उसमें zero point zero nine bags per square metre इतना सीमेंट कंज्यूम होता है। और इसी को मुझे अगर आपको केजी में बताना है तो सेम इंटरनल वॉल के जैसा four point five K G per square metre, तो ये ध्यान में रखिएगा। अब दोस्तों कुछ स्टैंडर्ड मटेरियल, जो कंस्ट्रक्शन में जो स्टैंडर्ड मटेरियल लगते हैं उनका मैं आपको एक thumbrule बताना चाहता हूँ। जैसे कि स्टील जो है वो per square feet three to five K G जाता है, ये अप्रॉक्स है thumbrule के हिसाब से। सीमेंट का कंजम्पशन जो है जीरो पॉइंट फाइव बैग्स है पर स्क्वायर फीट। आर एम सी का मैं अगर आपको thumbrule बताऊं तो zero point zero five cubic metre per square feet. और अगर मुझे ब्लॉक्स का आपको बताना हुआ, ए ए सी ब्लॉक्स जो होते हैं, तो उनका thumbrule है दोस्तों twelve point five nugs per square metre. तो ये है thumb rule for standard material. अब आगे हम लोग देखने वाले हैं दोस्तों thumb rule for man power productivity. ये भी बहुत ज़्यादा लोगों को मालूम नहीं होता है या प्रोडक्टिविटी का thumbrule कितना इंपॉर्टेंट है आपको। ये जब भी आप एस्टिमेशन करते हैं, कैलकुलेशन करते हैं, शेड्यूलिंग और प्लानिंग करते हैं, तब आपको ये thumbrule बहुत ज़्यादा काम में आता है। तो देखते हैं प्रोडक्टिविटी का thumbrule क्या है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने तीन कॉलम्स बनाए हुए हैं। एक तो मैन पावर है, दूसरा एक्टिविटी है और तीसरे में आठ घंटे में कितना आउटपुट मिल सकता है वो मैंने यहाँ पर मेंशन किया है। तो जल्दी जल्दी से मैं आपको ये ब्रीफ कर देता हूँ कि ब्रिक वर्क में एक मेसन और एक हेल्पर पैंतालीस सी एफ टी मतलब पैंतालीस क्यूबिक फीट काम कर सकते हैं। वॉल प्लास्टर की अगर बात की जाए तो एक मेसन और एक हेल्पर एक सौ बीस स्क्वायर फीट का प्लास्टर कर सकता है वॉल प्लास्टर। वहीं अगर आप सीलिंग प्लास्टर की प्रोडक्टिविटी निकालेंगे तो उसमें एक मेसन और एक हेल्पर सिर्फ नब्बे स्क्वायर फीट सीलिंग प्लास्टर कर सकता है। शटरिंग वर्क की बात की जाए तो एक कारपेंटर और एक उसके साथ हेल्पर ग्यारह स्क्वायर मीटर इतना शटरिंग का काम कर सकता है। स्टील वर्क का thumbrule हमें क्या बताता है दोस्तों कि एक बार बेंडर और उसके साथ अगर एक हेल्पर है तो नियर अबाउट एक सौ पचास केजी, डेढ़ सौ केजी स्टील का वो काम कर सकता है। तो दोस्तों ब्लॉक वर्क का अगर मुझे बताना हो तो दो मेसन प्लस दो हेल्पर आठ घंटे में दो क्यूबिक मीटर ब्लॉक वर्क का काम कर सकते हैं। ये हुआ दोस्तों thumbrule. ऐसा नहीं है कि आठ घंटे में इतना ही काम निकलेगा, लेकिन ये thumbrule है, आपको जब भी एस्टिमेशन निकालना है या प्लानिंग करना है तो आपको ये thumbrule काम में आएगा। अभी हम लोग आगे देखते हैं दोस्तों कि कंक्रीट ग्रेड में सीमेंट का क्वांटिटी कितना होता है, पर क्यूबिक मीटर सीमेंट की कितनी रिक्वायरमेंट होती है, उसका thumbrule हमें क्या कहता है वो हम लोग अभी आगे देखने वाले हैं। तो दोस्तों cement require per cubic metre में सबसे पहले एम टेन में दो सौ दस के जी सीमेंट लगता है, एम फिफ्टीन में तीन सौ बीस के जी सीमेंट लगता है, फिर एम ट्वेंटी फाइव में तीन सौ चालीस के जी सीमेंट लगता है, एम थर्टी में तीन सौ अस्सी के जी सीमेंट यूज़ होता है, एम थर्टी फाइव में चार सौ दस के जी सीमेंट यूज़ होता है, एम फोर्टी में चार सौ तीस के जी सीमेंट कंज्यूम होता है और लास्ट में एम फोर्टी फाइव में चार सौ पचास के जी सीमेंट लगता है। ये दोस्तों thumbrule है। तो जब भी कभी आप कंक्रीट का ग्रेड और आपके पास क्वांटिटी है तो आप ये thumbrule यूज़ करके अप्रॉक्स क्वांटिटी निकाल सकते हैं।
तो दोस्तों ब्लॉक्स की बात होगी, प्लास्टर की बात होगी, अभी बात करते हैं पेंटिंग के। तो पेंटिंग के पहले हम लोग क्या करते हैं, वॉल पुट्टी अप्लाई करते हैं। तो पुट्टी की पुट्टी के बारे में जो thumbrule है वो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, उसके बाद प्राइमर का भी शो करूंगा और पेंटिंग का भी थोड़ा सा नॉलेज दूंगा। तो दोस्तों वॉल पुट्टी जो है वो चौदह से पंद्रह स्क्वायर फीट पर केजी यूज़ होती है दो कोट में, और फाइनल कोट जब भी हम लोग करते हैं तो आठ से बारह स्क्वायर फीट पर केजी फाइनल कोट के लिए पुट्टी लगती है। इससे आप पुट्टी कितनी लगने वाली है वो कैलकुलेशन कर सकते हैं। अब आगे देखते हैं दोस्तों thumbrule फॉर प्राइमर। तो प्राइमर का thumbrule है दोस्तों वन के जी प्राइमर में एक सौ बीस से एक सौ चालीस स्क्वायर फीट, जबकि आप फर्स्ट कोट में जब ये प्राइमर अप्लाई करते हैं तो एक सौ बीस से एक सौ चालीस स्क्वायर फीट पर केजी प्राइमर लगता है। और सेकंड कोट में इतना नहीं लगता है दोस्तों, सेकंड कोट में सत्तर से नब्बे स्क्वायर फीट पर केजी प्राइमर लगता है। तो अभी लेबर कॉस्ट फॉर पेंटिंग उसका क्या thumbrule है वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो दोस्तों अभी हम लेबर कॉस्ट फॉर पेंटिंग का thumbrule जानते हैं। ये thumbrule दोस्तों हर एरिया में, हर सिटी में अलग अलग हो सकता है, लेकिन बेसिक thumbrule जो है एस्टिमेशन के लिए पकड़ा जाता है वो है दस से पंद्रह रुपया पर स्क्वायर फीट। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं यहीं पे रुकना चाहूँगा। आगे जो thumbrule और भी जो सारे thumb rules जो है वो आपको मैं नेक्स्ट पार्ट में लेकर आऊँगा। ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं बनाना चाहता हूँ, इसके लिए मैं यहीं पे आज ब्रेक ले रहा हूँ। तो दोस्तों मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपको कौन कौन से thumb rules चाहिए वो भी मुझे कमेंट्स करके बताइए। वीडियो अगर पसंद आया होगा तो तो ही लाइक करिए और दोस्तों को भी शेयर करिए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात जो मैं वीडियो के शुरू में बोलता हूँ, आज लास्ट में बोल रहा हूँ कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही हर रोज़ एक नया वीडियो लाता हूँ जो कि होता है civil engineering के बेसिक नॉलेज रिलेटेड और कंस्ट्रक्शन के प्रैक्टिकल नॉलेज रिलेटेड। साथ साथ ही मैं जॉब अपडेट्स भी वीकली अपडेट करता रहता हूँ। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।